Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो गाइस? I hope सभी मजे में होंगे। चलो सो हम जो चैप्टर को कंटिन्यू कर रहे थे उसी चैप्टर को आज भी हम कंटिन्यू करने वाले हैं, मतलब हम जिस चैप्टर को पढ़ रहे थे। ओके, तो आज का लेक्चर है हमारा 10th standard पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर 1, जिसका नाम है Working of the Constitution. हमारे संविधान का वर्किंग किस तरह से हो, किस तरह से होता है, उसमें किन चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है, कौन-कौन सी चीज़ें हमें संविधान के अंदर पढ़नी है, ये सारी चीज़ों के बारे में हमने इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है, ठीक है। और साथ ही साथ हमने इस चैप्टर के अंदर दो लेक्चर्स को कंप्लीट कर लिया है और ये लेक्चर है हमारा लेक्चर नंबर 3। और इससे पहले अगर आप लोगों ने लेक्चर नंबर 1 एंड 2 को नहीं देखा है तो जल्दी जल्दी से जाके देखो, क्योंकि इतने सारे टॉपिक्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं और आज हम एक और न्यू टॉपिक के बारे में स्टडी करने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे इंडिया के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर ये चीज़ें होती आ रही है और अभी भी कुछ इलाकों में हो रही है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आपने नहीं देखा है तो सच में जाके एकदम ध्यान से अच्छी तरह से पढ़ लो लेक्चर नंबर 1 एंड 2, क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग से देखोगे तो जाके आपको अच्छी तरह से लास्ट तक क्लियर रहेगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करें। सो, आज के लेक्चर में हम स्टडी करने वाले हैं कुछ न्यू टॉपिक के बारे में जो कि है सोशल जस्टिस एंड इक्वालिटी। अब सोशल जस्टिस से तुरंत में हमें समझ में आ रहा है लोगों को क्या मिलनी चाहिए, अपना अधिकार मिलना चाहिए, जस्टिस मिलना चाहिए, उनके साथ कुछ भी बुरा नहीं होना चाहिए, उन्हें इक्वली ट्रीट करना चाहिए। अब इससे आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि कौन से लोगों के साथ इस तरह के व्यवहार किए जाते हैं। तो हमारे इंडिया के अंदर पहले से ही ये सारी चीज़ें, इस तरह के थॉट्स, ऐसे बाकी दूसरे अदर कंट्रीज में इस तरह की सोच के आ, बहुत कम लोग होते हैं, इस तरह की चीज़ें बाकी कंट्रीज में नहीं फॉलो की जाती है जितना ज़्यादा इंडिया के अंदर किया जाता है, ठीक है। तो पहले के टाइम से, जैसे एंशियंट टाइम था उस टाइम से मिडिवल टाइम में भी और अभी मॉडर्न टाइम में भी ये सारी चीज़ें अभी भी आ, बहुत ज़्यादातर पे फॉलो किया जाता है, इन चीज़ों को सोचा जाता है। उस टाइम के लोग भी बहुत ज़्यादा सोचते थे। सो उस टाइम के लोगों के अंदर किस तरह के अलग-अलग बुरे थॉट्स होते थे लोगों के प्रति। जैसे अगर सपोज कोई लोअर कास्ट का है, ठीक है, अपर और लोअर कास्ट को क्या कर दिया था, इंसानों को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, एक तो अपर कास्ट एक तो लोअर कास्ट, ठीक है। अब अपर कास्ट वाले जो बोलेंगे वही क्या किसको करना पड़ेगा, लोअर कास्ट के लोगों को करना पड़ेगा। तो इस तरह की गंदी सोच, इस तरह के कुछ रूल्स उन्होंने खुद ब खुद बनाए हुए थे, खुद के मालिक खुद ही बन गए थे, मतलब इंसानों को इक्वल ट्रीट नहीं किया जाता था। अभी तक आप लोग देख रहे होंगे कि बहुत सारे प्लेसेस पे अभी भी ये सारी चीज़ें होती है।
कि लोगों को एक साथ ट्रीट नहीं किया जाता है। कुछ अपर कास्ट वाले लोग होते हैं, कुछ लोअर कास्ट वाले लोग होते हैं, और अपर कास्ट वाले लोग क्या करते हैं, लोअर कास्ट वाले लोगों पर हुकूमत हुकूमत करते हैं और उनके घर में काम करने का काम, जैसे अगर झाड़ू पोछे का काम हो गया या फिर उनकी खेती बाड़ी को संभालना, ये सब टाइप की चीज़ें लोअर कास्ट वालों को ये सब टाइप की चीज़ें दी जाती थी कि तुम नौकर हो और तुम नौकरों वाले काम करोगे, ठीक है। तो इस तरह की सोच रखी जाती थी पहले के टाइम पे, और इसी के वजह से क्या हुआ, संविधान बना और संविधान के अंदर बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस बने। वो सारी चीज़ें हमें इस टॉपिक के अंदर स्टडी करना है, ठीक है। वन बाय वन बहुत सारी चीज़ें हमने स्टडी करेंगे, लेकिन पहले बढ़ते हैं कुछ इक्वालिटी और सोशल जस्टिस के बारे में। तो क्या क्या चीज़ों, किस चीज़ के ऊपर वो लोग भेदभाव करते थे, जैसे अगर पहले के टाइम पे आप लोगों ने देखा होगा कि औरतों के साथ भी बहुत ज़्यादा बुरा होता था, ठीक है, कि अगर कोई लेडी है तो वो सिर्फ घर के अंदर चूल्हा चौका बर्तन ही करेगी, उन्हें बाहर जाके पढ़ने का अधिकार नहीं है, बाहर जाकर कोई भी काम, कोई भी रेप्यूटेड जॉब तक करने का कोई अधिकार नहीं है कि वो घर से बाहर ही नहीं निकल सकती है, उन्हें इतना इतना घूंघट लेके रहना पड़ेगा, दूसरे लोगों से वो बात नहीं कर सकती। तो इस तरह के बहुत सारे आ, सोच, बहुत सारी बुरी चीज़ें लोगों के अंदर रहती थी। जेंडर से रिलेटेड हो गया, औरत औरत और मर्द के अंदर वो क्या करते थे, भेदभाव करते थे कि हाँ मर्द हमेशा ऊपर रहेंगे, औरतें हमेशा नीचे रहेगी, झुक के रहेगी। उसके साथ साथ कोई अगर दूसरे प्लेस का है, कोई दूसरे जगह का है, जैसे अगर कोई महाराष्ट्र में है तो अगर कोई गुजरात का है या फिर कोई बिहार का है या यूपी का है तो उनके साथ बुरा व्यवहार करना, ठीक है। या फिर अगर आप पंजाब चले जाओ या फिर आप गुजरात चले जाओ, कोई भी प्लेस का, हम बस एक रैंडम एग्जांपल ले रहे हैं कि कोई भी अदर जगह पे हम चले जाएंगे, किसी भी सिटी में हम चले जाएंगे, किसी भी जगह में, स्टेट में जाएंगे हम, तो दूसरे स्टेट के लोगों के साथ बुरा व्यवहार करना कि नहीं तुम इस स्टेट के नहीं हो तो तुम्हारा इस स्टेट पे कोई अधिकार नहीं है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा गलत है। क्योंकि पूरे इंडिया के अंदर हम किसी भी जगह पर जा सकते हैं, किसी भी जगह पर रह सकते हैं, किसी भी जगह पर काम कर सकते हैं। ये हमारा हर एक इंसान का अधिकार होता है, इंडियन होने का अधिकार होता है ये, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें भी बहुत सारे लोग करते थे, बहुत सारे अलग अलग जगहों पे ये सारी चीज़ें होती थी कि दूसरे जगह से अगर कोई आया है हमारे गांव में या हमारे स्टेट के अंदर हमारे जगह पे रहने के लिए आया है ना, तो हम उसे भगा देंगे, उसके साथ बुरा व्यवहार करेंगे, या फिर हम ऐसा बोलेंगे कि नहीं हमारे ही लैंग्वेज में बात करो, हमारा ही लैंग्वेज में बात करना चाहिए, उन्हें कोई लोकल लैंग्वेज, हिंदी लैंग्वेज में बात नहीं करने दी जाती थी। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी बुरी बुरी सोच, जैसे जेंडर से रिलेटेड हो गया, रिलीजन से लेके रिलीजन से लेके रिलेटेड हो जाएगा, उसके साथ साथ लैंग्वेज रिलेटेड हो गया, ऐसी बहुत सारी चीज़ें, लैंग्वेज रिलेटेड, जेंडर रिलेटेड।
के बाद इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, प्रॉपर्टी से जो भी मतलब आ, लोगों के अंदर कैसे अलग अलग चीज़ें, अलग अलग थॉट्स होते थे कि हाँ अगर कोई नीचे कास्ट का है तो वो हमेशा के लिए वो नीचे ही रह जाए, वो कभी ऊपर नहीं आ सकता है, ठीक है। तो इस तरह की तकिया निशु, इस तरह की बहुत ही बुरी बुरी थॉट्स लोगों के अंदर होती थी। इस तरह की थॉट्स को वो क्या करते थे, अपने माइंड के अंदर और ज़्यादा डेवलप करते थे। बोलते थे ना कि राजा का बेटा राजा ही रहेगा और जो जो नौकर है उनके बच्चे पूरी ज़िंदगी और उनके बच्चों के बच्चे हर एक जनरेशन उनका इसी ज़िंदगी में जाएगा कि वो हमेशा के लिए लोअर कास्ट में अगर उन्होंने जन्म लिया तो वो हमेशा के लिए लोअर कास्ट में ही रह जाएंगे। तो इन सोच को बदलने के लिए डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने बहुत सारी चीज़ें की, ठीक है, बहुत ज़्यादा चीज़ें, ये सारी चीज़ों के ऊपर ही वर्क करने के लिए वो एक बहुत बड़े एक डॉक्टर पोस्ट पे चले गए। मतलब उन्होंने पीएचडी कंप्लीट की इस चीज़ के ऊपर कि मतलब उन्हें लोगों को क्या करना है, लोगों के मन को, लोगों के अंदर जो ये भेदभाव की जो भावनाएं है, इस थॉट को मुझे क्या करना है, चेंज करना है। इसीलिए उन्होंने इतनी ज़्यादा पढ़ाई की, बहुत सारी डिग्रीज हासिल की और इस डिग्रीज का उन्होंने इस्तेमाल किया लोगों को इक्वालिटी देने में। जो गरीब लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, अमीरों को अमीर ही रहना था हमेशा के लिए और गरीबों को गरीब ही करते जा रहे थे। तो इस तरह की सोच को उन्होंने क्या किया, चेंज लाने के लिए उन्होंने संविधान के अंदर बहुत सारे अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जिसे क्या करना है, लोगों को फॉलो करना है, ठीक है। उन्हीं में से ऐसे कुछ और भी रूल्स है, जैसे इस टॉपिक के अंदर ही हमें पढ़ना है। कुछ रूल्स है, जैसे हमारा फर्स्ट रूल क्या आ जाएगा कि इसके अंदर इंक्लूड हो जाएगा कि उन्होंने क्या किया, बहुत सारे अलग अलग रूल्स बनाए थे, ठीक है। उसमें से बहुत सारे ऐसे ऐसे रूल्स थे जिसे हमें क्या करना है, फॉलो करना है कंपलसरी। और ये सारे रूल्स किसके लिए बने हुए थे, ऐसे कुछ कास्ट, ऐसे कुछ पर्टिकुलर कास्ट के लोग थे जो कि कास्ट दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, जो कि कुछ अपर कास्ट में आ जाते थे और कुछ लोअर कास्ट में आ जाते थे, ठीक है। तो इस तरह से क्या हुआ था, कास्ट डिवाइड हो गया था और लोअर कास्ट वाले को दूसरे अधिकार नहीं दिए जाते थे, ना तो पढ़ाई के अधिकार दिए जाते थे, ना तो किसी और चीज़ से रिलेटेड अधिकार नहीं दिए जाते थे। साथ ही साथ वुमेन्स को भी ये सारे अधिकार नहीं दिए जाते थे। तो इससे रिलेटेड चीज़ें बहुत सारी होती थी। तो इसके वजह से क्या हुआ, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए थे किसके अंदर, हमारे संविधान के अंदर, हमारे लोकतंत्र के अंदर, हमारी डेमोक्रेसी, हमारे संविधान के अंदर, ठीक है। सो हमारे संविधान के अंदर कुछ अलग अलग रूल्स बनाए गए थे जो कि लोअर कास्ट के लोग हैं, ठीक है। तो फर्स्ट रूल क्या आ जाता है हमारा, पॉलिसी, कुछ पॉलिसीज निकाले गए थे, उसमें से फर्स्ट पॉलिसी क्या है, policy of the reservation of seats. तो मतलब यहाँ पे हमें क्या समझाया जा रहा है कि कुछ सीट्स बनाई गई थी, ठीक है। फर्स्ट पॉलिसी क्या निकाला गया था कि कुछ पर्टिकुलर सीट्स बनाई गई थी। अब सीट्स मतलब क्या हो जाएगा, कोई बैठने की सीट नहीं, ठीक है। तो सीट्स इस तरह से इसे हम समझ सकते हैं कि जैसे अगर आप लोग अपने भी स्कूल, अभी तो आप टेंथ स्टैंडर्ड में हो तो अभी आप लोगों को पता नहीं चलेगा, जब भी आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में एडमिशन लेने के लिए जाएंगे, कोई भी गवर्नमेंट बड़े किसी भी अच्छे कॉलेज में, अगर आप कोई भी कॉलेज में जाएंगे तो वहाँ पे क्या रहेगा कि ना कुछ सीट्स रिजर्व रहती है, ठीक है। वो रिजर्व सीट किसके लिए होती है, कुछ ऐसा मतलब जो बाकी लोगों को पढ़ाई के अधिकार नहीं दिए जाते थे, जो लोअर लोअर कास्ट के लोग होते थे उन्हें शिक्षा का अधिकार बिल्कुल भी नहीं होता था कि वो अच्छी पढ़ाई नहीं कर सकते हैं। वो अगर गांव के छोटे मोटे स्कूल में वो उन्हें पढ़ने भी दिया जाता था तो किस तरह से पढ़ने दिया जाता था कि तुम बाहर रह के पढ़ो और जो बाकी जो आ, हमारे अपर कास्ट के लोग हैं वो एक जगह वहाँ पे अच्छी तरह से बैठ के पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें गाँवों के अंदर भेदभाव किया जाता था। तो इसके वजह से संविधान के अंदर कुछ पॉलिसीज निकाली गई जिसमें से क्या किया गया कि कुछ रिजर्व सीट्स बनाई गई। अब उन रिजर्व सीट्स पर किसी और का अधिकार नहीं होगा। जैसे अगर हंड्रेड परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट में से हंड्रेड परसेंट में से कुछ सीट्स रहेगी जो कि जैसे अगर आप समझ सकते हैं थर्टी परसेंट सीट्स अगर हमने ले लिया कि थर्टी परसेंट सीट्स किसके लिए रहेगी, थर्टी परसेंट सीट्स रहेगी हमारे जो लोअर कास्ट के लोग हैं उनके लिए और हंड्रेड परसेंट सीट में से, ठीक है। तो कितने सीट्स बच गए, ten percent seventy percent seats बच गए, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता था कि कुछ सीट्स रहती थी, रिजर्व रहती थी, जिसके ऊपर क्या होगा कि जो लोअर कास्ट के लोग हैं उन्हें कुछ भी पे नहीं करना होता था, कुछ भी पैसे नहीं देने होते थे, उन्हें पूरी तरह से शिक्षा का अधिकार था। वो सभी लोगों के साथ में बैठ के, जैसे अगर पूरे एक क्लास में इस तरह से नहीं होगा कि हाँ जो लोअर कास्ट के लोग हैं उन्हें एक दूसरे क्लास में भेज दिया जाए, वो कहीं और पढ़ेंगे और अपर क्लास अपर कास्ट के लोग कहीं और पढ़ेंगे, इस तरह की चीज़ें पूरी तरह से बंद कर दी गई थी और इसके ऊपर बहुत सारे कानून भी लगाए गए थे। इन चीज़ों को पूरी तरह से बंद कर दिया गया था और जो लोअर कास्ट के लोग हैं उनके लिए एकदम प्रॉपर सीट्स बनाए गए थे कि उतने सीट्स पे, मतलब कि थर्टी परसेंट सीट्स पे सिर्फ और सिर्फ लोअर कास्ट के लोगों का ही अधिकार है कि हाँ उतने सीट्स पर उनको ही एडमिशन मिलेगा और वही उतने सीट्स पे मतलब फ्री में पढ़ सकते हैं, ठीक है। सो इस तरह के कुछ अधिकार बनाए गए थे जिसकी वजह से क्या होता था कि लोगों के अंदर इक्वालिटी आ गई। जो अपर क्लास के लोग हैं, जो लोअर कास्ट के लोग हैं, उन सभी सभी लोग साथ में मिलकर पढ़ने लगे एक साथ। उन्होंने क्या की, डेवलपमेंट गेन करना शुरू कर दिया था। और ये सारी चीज़ें इसलिए बनाई गई क्योंकि लोअर कास्ट के लोगों को इक्वालिटी मिले और वो भी क्या कर सके, डेवलपमेंट कर सके। कोई भी नौकर का बच्चा नौकर ही नहीं बनेगा, वो क्या बन सकता है, राजा भी बन सकता है, वो प्रगति भी गेन कर सकता है, वो बहुत आगे जा सकता है। इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए इस तरह की चीज़ें की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट, अब ये सारी चीज़ें बनाई गई थी, उसमें से दो कौन से कास्ट बनाए गए थे, दो कास्ट बनाए गए थे, which is here. यहाँ पे क्या है, दो कास्ट बनाए गए थे। किस तरह से उन दोनों को कास्ट, दो मतलब कास्ट बनाए गए थे, किस तरह के कास्ट थे वो, शेड्यूल्ड कास्ट, ठीक है। शेड्यूल्ड कास्ट मतलब इसे हम क्या कहते हैं, एसटी, सॉरी एससी, इसे हम क्या कहेंगे, एससी, एससी। ये हमारे भी कॉलेज में है, एससी एसटी, मैं भी गवर्नमेंट कॉलेज में हूँ, तो वहाँ पे भी ऐसा होता है कि एससी एसटी कास्ट के लोगों को, लोगों के लिए सीट्स प्रिजर्व रहती है, उन्हें फ्री में बुक्स भी मिलती है, उन्हें कोई पैसे भी नहीं देने पड़ते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अभी के टाइम पे हमें ऐसा बुरा लग रहा है because हम भी कोई बहुत ज़्यादा रिच नहीं है, सो अभी के टाइम पे थोड़ा सा बुरा लग रहा है, पर पहले के टाइम पे उनके साथ बुरा होता था, इसीलिए ये सारे रूल्स बनाए गए थे, ठीक है।
सो, उसके बाद नेक्स्ट क्या है हमारा एसटी कास्ट, ठीक है, एससी एसटी ये दो कास्ट होते हैं जिनको बहुत सारे रिजर्वेशन मिलते हैं, ठीक है, और बाकी सब ओबीसी एंड ओपन में आ जाते हैं, ठीक है, बाकी जितने भी अपर कास्ट के लोग होते हैं, ठीक है। शेड्यूल ट्राइब्स, ठीक है, ये क्या बन जाते हैं, ये कौन से कास्ट होते हैं, एसटी कास्ट होते हैं, ठीक है, एससी एसटी कास्ट आपको याद रखना है, शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स, ठीक है, एससी एसटी ये दो कास्ट बनाए गए थे। इन दो कास्ट के लोगों को बहुत सारे अलग-अलग रिजर्वेशन सीट्स मिले थे, हर जगह पर रिजर्वेशन सीट, जैसे अगर कॉलेज हो गया तो वहाँ पे भी रिजर्वेशन सीट्स मिलते थे। उसी के साथ साथ कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल है तो उसमें भी कि गरीब लोगों के लिए इस तरह की चीज़ें बनाई जाती थी, कुछ सीट्स बनाई जाती थी जिस पर उनका मुफ्त में इलाज किया जाए, जिस पर उन्हें कोई भी पैसे ना भरने पड़े। उसी के साथ साथ जो वोटिंग होता है, इलेक्शन होता है, सो इलेक्शन में भी उनके लिए कुछ सीट्स बनाए जाते थे कि वो कास्ट के जो S C S T caste के लोग हैं वो लोग उसके अंदर पार्ट ले सके और वो भी इलेक्शन में खड़े हो सके, वो भी जीत सकते हैं, वो भी अपने कम्युनिटी के लोगों के लिए कुछ कर सकते हैं, वो भी आगे प्रगति गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें की गई थी कि वो अलग-अलग सेक्टर्स में, हर एक सेक्टर में क्या कर सके, प्रगति गेन कर सके, इसकी वजह से उनके लिए कुछ रिजर्व सीट्स बनाई गई थी, ठीक है, हर एक सेक्टर में बनाई गई। ओके, चलो नेक्स्ट क्या है, उसे प्रिवेंट करना, ठीक है। अब जैसे नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है हमारा कि कुछ अब बस ये सारी चीज़ें, ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस तो बना दिए गए, ठीक है, उनके लिए ये सारे अलग-अलग रूल्स और रेगुलेशंस तो बना दिए गए थे, बहुत सारे एक्ट्स बना गए थे। ये क्या था, important act for establish social justice and equality. ये क्या था, ये एक इंपॉर्टेंट चीज था, this is a very important thing, ठीक है, बहुत ही ज्यादा अच्छी, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। किसके लिए चीज अच्छी चीज है ये, सोशल जस्टिस के लिए, कि मतलब जितने भी लोग हैं हमारे समाज के अंदर उनको सही प्रकार से जस्टिस मिल सके, उन्हें इक्वालिटी में इक्वालिटी मिल सके कि अगर कोई किसी और को कुछ चीज़ वो अगर गेन कर सकता है तो हम भी गेन कर सकते हैं उस चीज़ में, ठीक है। तो इस तरह की इक्वालिटी के लिए इस चीज़ को बनाया गया था और इस चीज़ के ऊपर कानून लगाया गया था कि जो भी इसके ऊपर इस चीज़ को नहीं मानेगा, मतलब कि इसके अंदर कुछ भी गलत करने की कोशिश किया, जैसे अगर सपोज कॉलेज का एग्जांपल ले लेते हैं, hundred percent college hundred percent seat में से अगर thirty percent S C S T caste के लिए रिजर्व है, तो अगर उसमें से उन सीट्स पे S C S T caste के लोगों को नहीं दिया गया तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी, ठीक है। ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस होते थे या बहुत सारी जगहों पर ऐसा होता था कि उनको उनका सीट नहीं दिया जाता था क्योंकि उनके सीट पर वो दूसरे बाकी लोगों को लेकर ज़्यादा पैसे लेते थे, ठीक है। तो इस तरह की बहुत सारी अलग-अलग सोच की पैसे उन्हें ना, पैसे उनसे नहीं लेने का वो था, गवर्नमेंट की तरफ से उनको पैसे नहीं लेने का रूल था। बट अगर कोई अगर उनसे पैसे ले रहा है उस सीट के लिए, उस एडमिशन के लिए, तो ये सारी गलत गलत कान, ये सारी गलत गलत चीज़ें थी। सो इसके ऊपर क्या किया जाएगा, उनको गवर्नमेंट के तरफ से मतलब कि कानूनी कार्यवाही की जाएगी ऐसे लोगों के ऊपर जो इन सारे अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करेगा, जो कि किसके लिए बनाया गया है, सोशल जस्टिस के लिए बनाया गया है। किन के ऊपर बनाया गया है, S C S T caste, जो कि लोअर कास्ट के लोग हैं, इनके लिए जो बनाए गए डिफरेंट डिफरेंट कानून है, अलग अलग चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ों के ऊपर क्या करना पड़ेगा, सभी लोगों को कोऑपरेट करना पड़ेगा, सभी लोगों को उस चीज़ को फॉलो करना पड़ेगा। और अगर आप फॉलो नहीं करते हैं तो आपके ऊपर क्या होगा, कानूनी कार्यवाही होगी, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे की गई थी। ओके, आई होप सो आप सभी को इतना तक क्लियर हो गया होगा। इसके आगे हमें और कुछ चीज़ों और कुछ चीज़ों के बारे में पढ़ना है और कौन-कौन से प्रिवेंशंस हुए थे, ठीक है, माइनॉरिटीज़ के लिए, मेजॉरिटीज़ के, कौन-कौन से बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें हुई थी संविधान के अलग, संविधान के अंदर भी बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें लिखी हुई थी। इन सारी चीज़ों के बारे में हम लेक्चर बाय लेक्चर पढ़ेंगे। चैप्टर थोड़ा सा लंबा है तो इसे थोड़ा सा आ, और लेक्चर्स में आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। चलो, सो आई होप सो आप सभी को आज का हमारा जो तीन, हमने दो टॉपिक को पढ़ा और थर्ड हमारा जो मेन टॉपिक है ये, आई होप सो आप सभी को बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। सोशल जस्टिस क्या है, इक्वालिटी क्या है, ये सारी चीज़ों के बीच का आपको डिफरेंस और मतलब समझ में आ गया होगा। और आप इन चीज़ों के, इन चीज़ों को फॉलो कभी नहीं करेंगे और हमेशा आप सबके साथ इक्वालिटी में सबको इक्वल ट्रीट करेंगे, सबके लिए जस्टिस करेंगे, ठीक है। सो इस तरह की सोच आप रखेंगे हमेशा के लिए, आई होप सो। ओके, चलो, सो तब तक के लिए बाय बाय। और जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर से करना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना और सारे फ्रेंड को शेयर तो ज़रूर से करना। ओके, चलो, सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।